पिछले सेशन में हमने कंप्यूटर बेसिक्स की जानकारी में computer history, software hardware, computer memory, इन सब चीज़ों के बारे में जानकारी ली थी। आइए अब हम अगले सेक्शन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि दूसरा सेक्शन है। इस सेक्शन में हम लोग जानकारी लेंगे इस कोर्स में Operating Systems के बारे में। Operating Systems क्या होता है, Operating Systems की हिस्ट्री और उसके फंक्शंस क्या हैं, कितने प्रकार का Operating Systems होता है और उसकी कुछ मुख्य सेटिंग्स की जानकारी लेंगे, जैसे प्रिंटर सेटिंग्स है, ऑडियो सेटिंग्स है। इसके अलावा फाइल मैनेजमेंट क्या होता है, फाइलें कितने प्रकार की होती हैं, डेस्कटॉप और लैपटॉप के लिए यूज़र इंटरफेस क्या है, मोबाइल फ़ोन टैबलेट का Operating Systems यानी कि एंड्रॉयड क्या है ये, और एप्लीकेशंस मुख्यतः किस तरह से रन करती हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं अगले सेशन से।